हाई फ्रेंट्स मैं हूं रेखा और रेखा दैनियन मॉम में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आए हो बिल्कुल अच्छे आज हम आपके लेकर आया है मुंबई स्टाइल मसाला चीज पाओ बनाने में बहुत ही ईजी है और सभी को बहुत ही पसंद आने वाली का है अब हम डाल देंगे थोड़े से राई के दाने हमने यह पर लिया है दो मीडियम साइज के प्यास बारीक कट करके रखे हैं इनको हम ऑईल में डाल देंगे प्यास का कच्छा पल निकल जाए तक तक हम प्यास को अची तरह से भून लेंगे प्यास का कलर चेंज हो गया है अब हम डाल देंगे इसमें शिम्ला मिर्च हमने यहां पर एक बड़े साइस की शिम्ला मिर्च बारीक कट करके रखी है शिम्ला मिर्च का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसलिए हमने शिम्ला मिर्च डाल दी है सब्सक्राइब को बहुत अच्छी तरह से प्राइब करना है हमें एक कफ हमने लिए है बारीक कटिवी पत्ता गोभी पत्ता गोभी को भी हम पैन में डाल देंगे पत्ता गोभी और शिम्ला में बहुत अच्छी तरह से फ्राइब हो चुकी है हमने यहां पर चार टमाटर लिये हैं इनको बारीक कट कर लिया है और यह बहुत ही जूसी है जो सलाद में काम में लेते हैं वही वाले टमाटर हैं इनको भी हमने पैन में डाल दिया है अब बहुत ही अच्छी तरह से सभी चीज़ों को हम पका लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधा चमच हरादनिया पाउडर लगबग आधा चमच के आसपस हमने लिया है पाव भाजी मसाला यह फ्लेवर के लिए डाला है इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है एक चमच लाल मिर्श पाउडर आप अगर ज्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ी ची और एड़ कर सकते हैं सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे देखिए सब्जियों में सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं और अब हम इसको इस तरह से दबा दबा करके पका लेंगे देखिए हमने इस तरह से दबा दबा करके सभी टमाटरों को एक दम मैश कर लिया है और हमाई जो सबजियां हैंशे से तयार हो चुकी हैं देखिए सभी सबजियां अब हमझा डालं जने आधा गलासक्त पानी पानी जला है क्या स्वाद के जूइस हो गई हैं का नो अब हमझाने को मुटनी हम Eggs अगर आप गरम मसाला फसंद करते हैं तो थोड़ा सा गरम मसाला भी अड़ कर सकते हैं 族 चीज मसाला पाव को और टेस्टि बनाने के लिए हम यहा पर डाल रहें थोड़ा सा और रियानो और एक्चमच बतर बटर को और औरिगनो को हम सब्जियों में मिक्स कर देंगे चीज मसाला पाव के लिए हमारी सब्जियां एकदम रेडी हैं अब हम सब्जियों को एक साइड में कर देंगे यह देखिए हमने पैन में सब्जियों को कर दिया है साइड से हमने पाव लिया है और पाव को बीच में से कट कर देंगे साइड में हमने थोड़ा सा बटर डाल दिया है अब हम इसी पे पाव को सेखेंगे ताकि जो हमारा पाव हो बिलकुल मार्केट जासा लगे यह देखिए बहुत बढ़िया से हम पाव को सेख लेंगे साइड चेंज करके सेख लेंगे उपर भी हमने थोड़ा सा बटर लगा दिया है साइड चेंज कर देंगे देखिए कितना बढ़िया से हमारे पाव सेख गया है बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है यह देखिए हमारा पाव सेखके तयार हो चुका है इस पर हम बहुत अच्छी तरह से मसाला लगा देंगे मसाला पाव बन रहा है तो मसाला बहुत अच्छी तरह से लगाना बनता है मसाला लगाने के बाद हम उपर से पाव के अंदर चीज लगा देंगे और चीज हमने बहुत अच्छी तरह से लगा दिये देखिए क्योंकि चीज मसाला पाव बनाने जा रहे है ये देखिए दूसरे पीस से मैंने पाव को कवर कर दिया है अब हम दो मिनिट के लिए और इसको इस तरह सेक लेंगे दबा करके पाव के ऊपर भी थुड़ा सा मसाला लगा देगे ताकि ये लुकिंग में और भी बढ़िया लगा दिया है और चीज भी हमारी लगबग میल्ट हो चुकी है देखिए कितना बढ़िया हमारा चीज मसाला पाव बनके रेडी हुआ है मैं आपको सब तरफ से दिखाती हूँ इसी तरह से हम सारे मसाला पाव बना करके रेडी कर लेंगे देखिए दूसरा मसाला पाव भी हमारा बन के बिल्कुल रेडी है इसी तरह से हम सारे पीस तयार कर लेंगे देखिए हमारा मसाला चीज पाव बिल्कुल रेडी है हमने सर्फ भी कर दिया है उपर से मैं थोड़ा सा औरेगानो और चिली फ्लिक्स डाल रहे हूँ बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप पसंद करें तो डालें वरना स्किप कर दें यह देखिए मैं चिली फ्लिक्स भी डाल दी है चीज मसाला पाव बनाया है इसलिए मैं थोड़ा सा गार्नेशिं के लिए उपर से चीज भी रख दिया है चीज मसाला पाव बिल्कुल रेडी है देखिए लुकिंग में बहुत ही बड़िया लग रहा है वो बहुत ही टेस्टी भी है तो आप चीज मसाला पाव बनाये टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें थैंक यू थैंक यू सो मच हवा नाइस डे